दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Cannes Film festival में Urvashi Rautela की red carpet अपीयरेंस के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे प्यारी सी गुजारिश है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Cannes Film festival 2023 में ऐश्वर्या राय बच्चन से लेकर ईशा गुप्ता तक पहुँची। लेकिन इन तमाम सेलिब्रिटीज के बीच अगर किसी ने अब तक सबसे ज़्यादा सुर्खियाँ बटोरी हैं तो वो Urvashi Rautela हैं। वह अब तक सात से अधिक ड्रेसेज में दिख चुकी हैं। अपने सी ग्रीन लिपस्टिक से लेकर मगरमच्छ वाले नेकलेस कारण उनकी खूब चर्चा हुई है। अब छिहत्तरवें Cannes Film festival के red carpet पर Actress के नए लुक ने हर किसी को चौंका दिया है। उर्वशी ने इस बार हरे रंग की फीदर ड्रेस पहनी, जिसे देखकर इंटरनेट पर जमकर शोर मचा हुआ है। कोई उनकी तुलना पोकेमोन से कर रहा है तो किसी को वह तोतापरी दिख रही है। और तो और एक यूजर ने तो उन्हें जटायु भी बता दिया है। कांस के दूसरे दिन Actress Urvashi Rautela का लुक काफ़ी चर्चा में रहा था। इसमें उनके नेकलेस ने सभी का ध्यान खींचा था। उर्वशी ने मगरमच्छ वाले नेकलेस के साथ अपने लुक को कंप्लीट किया था। इसकी कीमत करीब 200 करोड़ बताई जा रही है। इसके बाद अब वो तीसरे दिन भी काफ़ी सुर्खियों में रही हैं। अब उन्होंने अपनी लिपस्टिक से फैंस और नेटिजन्स का ध्यान खींचा है। वो लिपस्टिक की वजह से ट्रोल्स के निशाने पर आ गई हैं। लोग उन्हें जमकर ट्रोल कर रहे हैं। Cannes Film festival में अपने दिलकश अंदाज से उर्वशी ने सभी का दिल लूट लिया। इस दौरान वह पिंक कलर के खूबसूरत से गाउन में red carpet पर उतरी और महफिल जमा दी। पिंक गाउन में वह किसी डॉल से कम नहीं लग रही थी। हालाँकि उनके लुक की तुलना दीपिका पादुकोण से की जा रही थी। इस लॉन्ग लेयर्ड टुले गाउन के साथ उनकी एक्सेसरीज और मेकअप भी काफ़ी खास था। इस दौरान जिस चीज़ ने सबका ध्यान खींचा वह उनका अनोखा नेकपीस था जो मगरमच्छ की तरह लग रहा था। इस पर नेटिजन्स ने अभिनेत्री को ट्रोल किया। उनमें से एक ने लिखा, गले में पड़ी छिपकली अगर जिंदा हो गई तो फोटोशूट छोड़कर ऐसे भगोगी। दूसरे ने कहा, हे भगवान, मुझे लगा कि हार असली छिपकली का है। वहीं एक और शख्स ने कहा, तुम इतनी सुंदर हो तो ये तुम अपने गले में छिपकली क्यों लटका रही हो। बता दें कि उर्वशी भारतीय विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत के साथ अफेयर की खबरों को लेकर चर्चा में थी। उर्वशी अपनी जो भी पोस्ट सोशल मीडिया पर शेयर करती थी उस पर वह जमकर ट्रोल होती थी। इसके बाद उन्होंने अपने आरपी का भी खुलासा किया था। अभिनेत्री ने बताया था उनके आरपी ऋषभ पंत नहीं है, बल्कि राम पोथिनेनी है। Urvashi Rautela की कांस से कुछ तस्वीरें इंटरनेट पर सामने आई हैं। इसमें देखने के लिए मिल रहा है कि उन्होंने ब्लू कलर की लिपस्टिक के साथ अपने लुक को कंप्लीट किया है। यहाँ तक कि ये भी कहा जा रहा है कि उन्होंने ऐश्वर्या के लुक को कॉपी किया है। खैर, अगर लोगों के रिएक्शंस की बात की जाए तो एक ने लिखा, कांस में जाकर ये लोग पागल हो जाते हैं क्या? एक से बढ़कर एक कार्टून देखने को मिल रहे हैं। दूसरे ने लिखा, वो ऐश्वर्या को कॉपी कर रही हैं। तीसरे ने लिखा, अब ऐसी लिपस्टिक लगाकर उर्फी निकलने वाली है।
चौथे ने लिखा, ये लिपस्टिक नहीं जेल पेन है। इसी तरह से लोग इस पर खूब कमेंट्स कर रहे हैं। Urvashi Rautela की लिपस्टिक को लोग ये भी कह रहे हैं कि उन्होंने ऐश्वर्या राय को कॉपी किया है। इससे पहले Actress कांस में पर्पल कलर की लिपस्टिक लगाकर पहुँची थी। ऐश्वर्या ने साल 2017 में होठों पर पर्पल कलर की लिपस्टिक लगाई थी। अब ऐसे में जब इस बार उर्वशी ब्लू लिपस्टिक में दिखी तो लोगों ने कहना शुरू कर दिया है कि उन्होंने ऐश को कॉपी किया है। Cannes Film festival का दूसरा दिन काफ़ी शानदार रहा। बॉलीवुड से लेकर हॉलीवुड की कई हसीनाओं ने red carpet पर अपने हुस्न का जलवा बिखेरा। कांस red carpet से दूसरे दिन Actress Urvashi Rautela का नया लुक सामने आया है। उर्वशी ने ऑरेंज लॉन्ग गाउन पहना था, जिसमें वो बला की खूबसूरत लग रही हैं। उर्वशी ने ऐसी ऐसी अदाएँ दिखाई कि फैंस के दिलों में हलचल मच गई। छिहत्तरवें Cannes Film festival के दूसरे दिन Urvashi Rautela फ़िल्म काइबत्सु की स्क्रीनिंग के दौरान red carpet पर उतरी। उर्वशी ने बेहद ब्राइट ऑरेंज कलर को अपने दूसरे दिन के लिए चुना। red carpet पर उर्वशी ब्राइट ऑरेंज कलर के रफल्ड गाउन में उतरी। Actress ने अपने बालों को बन स्टाइल में बांधा हुआ था। इस ड्रेस के साथ उन्होंने पर्ल ज्वेलरी कैरी की थी। उर्वशी के ऑरेंज गाउन में बेहद खूबसूरत नेक स्टाइल और उस पर एक बड़ा सा पर्ल फ्लावर स्टाइल का बैज लगाया हुआ है। इसी से मैचिंग पर्ल इयरिंग्स और अंगूठी कैरी की है। उर्वशी ने red carpet पर जमकर फ्लाइंग किस दी और आँख मारकर फैंस के दिलों को घायल कर दिया। इससे पहले Urvashi Rautela ने Cannes Film festival 2023 के पहले दिन पिंक ऑफ शोल्डर गाउन में एंट्री की थी। उर्वशी के लुक से ज़्यादा उनके क्रोकोडाइल वाले नेकपीस ने सभी का ध्यान अपनी ओर खींचा। यूनिक डिज़ाइन के साथ साथ ये नेकलेस बेहद कीमती था। इसकी कीमत करीब 200 करोड़ बताई जा रही है, जिसमें येलो डायमंड लगे हैं। सोमवार को उन्होंने red carpet पर हरे पंखों वाले सेक्विन से सजे फ्लोर लेंथ गाउन में पहुँची। ये ड्रेस डिजाइनर जियाद नकल के स्प्रिंग समर 2023 कचुआ कलेक्शन से है। उर्वशी ने इस ड्रेस के साथ हरे पंखों से सजे हुए हेडगियर, झुमके, अंगूठियाँ, खुले बाल, bold eye makeup, plum lip shade और हैवी कॉन्टूरिंग को भी अपनाया। आपको बता दें, Urvashi Rautela दूसरी बार Cannes Film festival में शामिल होने पहुँची हैं। इस साल बॉलीवुड की कई हसीनाएँ कांस में अपना डेब्यू कर रही हैं, जिसमें अनुष्का शर्मा का नाम भी शामिल है। अनुष्का के लुक पर सभी की नजरें रहेंगी। वहीं Actress ऐश्वर्या राय पिछले लंबे समय से कांस रेड पर नजर आती रही है। उर्वशी को शुरू से ही मॉडलिंग करने का शौक था और वह अपने स्कूल के दिनों से ही मॉडलिंग करती आई हैं और तब से ही उन्होंने बहुत सारे मॉडलिंग के कॉन्टेस्ट में भाग भी लिया है। उन्होंने 15 साल की उम्र में ही ब्यूटी शोज और कॉन्टेस्ट में भाग लेना शुरू कर दिया था और आज उर्वशी बहुत सारी नामी गामी ब्रांड्स के लिए मॉडलिंग करती है। उर्वशी के मॉडलिंग करियर की बात करें तो उन्होंने अपनी मॉडलिंग के करियर में बहुत ही कामयाब रही है और बहुत सारे ब्यूटी कॉन्टेस्ट को अपने नाम किया है।
उन्होंने Miss Teen India 2009, Indian Princess 2011, Miss Tourism Queen of the Year 2011, Miss Asian super model 2011 और मिस दिवा 2015 का ताज अपने नाम किया है। उन्होंने यूनिवर्स 2018 में सबसे कम उम्र की सबसे खूबसूरत महिला का खिताब जीता। उर्वशी सबसे ज़्यादा ब्यूटी कंटेस्ट जीतने वाली अभिनेत्री हैं। उन्होंने beauty of the year, most viral, tassel fashion and lifestyle awards, celeb of the year youth icon awards 2017 आदि जैसे कई अवार्ड्स अपने नाम किए हैं। कांस में अपनी लास्ट अपीयरेंस में उन्होंने हरे रंग की ड्रेस पहनी है। Actress का ये लुक देखने के बाद फैंस उन्हें तोता और पेड़ बोल रहे हैं। Urvashi Rautela ने 2023 Cannes Film festival के red carpet पर एक हरे पंख और सेक्विन से सजे फ्लो लेंथ गाउन पहना है। यूजर उर्वशी के लुक की तुलना पोकेमॉन से कर रहे हैं। एक कोलाज भी पोस्ट किया और अपने फॉलोअर्स से फोटो को कैप्शन देने को कहा। एक यूजर ने लिखा, मेरी माँ ने छठी क्लास में मेरे लिए ऐसा ही आउटफिट बनाया था और फेवरेट ड्रेस पार्टी के लिए तोते की तरह तैयार हुई थी। एक अन्य ने कमेंट किया, भगवान कोई तो उसके स्टाइलिस्ट को आग लगा दे। दोस्तों, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको Urvashi Rautela की Cannes Film festival में पहनी गई अलग अलग ड्रेसेज और फैशन कैसा लगा। ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। सभी को मेरा ढेर सारा प्यार।